तो बच्चों कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ का जो आपका हिंदी सब्जेक्ट है, इसका एक इंपॉर्टेंट सैम्पल क्वेश्चन पेपर इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। और ये हिंदी का हमारा दसवां सैम्पल पेपर का वीडियो होने वाला है। दसवें सैम्पल पेपर का भी part 2 वाला वीडियो होने वाला है। इससे पहले इसी सैम्पल पेपर का Part 1 वाला वीडियो ऑलरेडी बनाया जा चुका है। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उस पर क्लिक करके Part 1 वाला वीडियो जरूर देख लीजिएगा। और हाँ बच्चों, इससे पहले अगर आपने 9 सैम्पल पेपर की वीडियोज़ नहीं देखी है तो उनको भी ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है 19 फरवरी को, जी हाँ बच्चों 19 फरवरी 2024 को जो आपका हिंदी का बोर्ड एग्ज़ाम होने वाला है, उसके अंदर ये वीडियोस, ये सैम्पल पेपर्स आपकी बहुत ज़्यादा सहायता करेंगे, क्योंकि जो भी क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करते हैं इन सैम्पल पेपर्स के अंदर, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। पिछले 10 साल का अगर आप पेपर उठा करके देखेंगे तो उसमें ये क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रखे हैं, जो क्वेश्चंस हम लोग सैम्पल पेपर में डिस्कस करते हैं, ठीक है। और सैम्पल पेपर करने से एक फ़ायदा और होता है आपका कि पेपर का क्या पैटर्न रहने वाला है उसका एक मोटा मोटा आइडिया आपको लग जाता है, ठीक है। किस तरह के क्वेश्चंस हमसे पूछे जाएंगे, कैसे आंसर उसका लिखना है, तो ये सारा आइडिया आपको लगता हुआ जाता है। तो वीडियोस को पूरा ज़रूर देखा कीजिएगा। बहुत सारे बच्चों को देखता हूँ जो आधा वीडियो देखते हैं या 5 मिनट 7 मिनट वीडियो देखते हैं और चले जाते हैं। तो आपसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा इन वीडियोज़ से, ठीक है। और अगर आप चाहते हैं कि इसी प्रकार की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहें तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। जितना ज़्यादा वीडियो को आप लाइक करते हैं उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस को बनाने के लिए। चैनल पर अगर आप नए आ गए हैं, Vidyalay Study Point को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए Vidyalay Study Point को। इसी तरह की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बगल में आपको बेल का घंटी या घंटा कुछ भी कह सकते हैं, उसका आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि जो भी हम नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाया करे और आपकी जो तैयारी है एग्जाम्स के लिए वो और बेहतर से बेहतर तरीके से हो सके। और अपनी तैयारी को नेक्स्ट लेवल पर ले जाने के लिए हिंदी के 20 सैम्पल पेपर्स की पीडीएफ आप बाय कर सकते हैं। अगला जो आप क्लिप देखेंगे वो इसी से संबंधित होने वाला है। उसके अंदर आपको एक व्हाट्सएप नंबर दिखेगा जिस पर आप मैसेज करके इनको बाय कर सकते हैं। वैसे तो ये 20 सैम्पल पेपर का जो पीडीएफ है एक सौ निन्यानवे रुपये का है, लेकिन अभी अगर आप लेते हैं तो आपको 50% का डिस्काउंट यानी छूट देखने को मिलेगा। केवल 99 रुपीज़ में 20 सैम्पल पेपर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। इस हिसाब से एक जो सैम्पल पेपर है केवल 5 रुपये का पड़ा। ये 50% का छूट या डिस्काउंट कह लीजिए, ये लेने के लिए आपको एक कूपन कोड उनको देना पड़ेगा जो कि है आपका V S P zero seven करके, ठीक है। तो आज ही इन सैम्पल पेपर्स को लीजिए और अपनी परीक्षाओं की तैयारी को और बेहतर बनाइए, ठीक है। अगला क्लिप जो आप देखेंगे उसके अंदर आपको व्हाट्सअप नंबर देखने को मिलेगा, उस व्हाट्सअप नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो अगला क्लिप देखिए बच्चों, आपके लिए लेकर के आए हैं हिंदी के 20 सैम्पल पेपर्स।
हम आप
जी हाँ बच्चों, अगर आप इन 20 सैम्पल पेपर्स की तैयारी करते हैं तो आप अपने बोर्ड एग्जाम्स में बहुत अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं।
आज ही इन सैंपल पेपर्स को लीजिए और अपने बोर्ड एग्जाम की जो तैयारी है उसको नेक्स्ट लेवल पर लेकर के जाइए। इन सैंपल पेपर्स के अंदर हमारा आज तक का सारा एक्सपीरियंस आपको देखने को मिलेगा। तो सैंपल पेपर लेने के लिए स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए और पचास प्रतिशत की भारी छूट का लाभ उठाइए। तो हम लोग आ गए हैं खंड ब यानी कि सेक्शन बी के अंदर, जिसके अंदर वर्णनात्मक प्रकार के जो प्रश्न होते हैं हमसे पूछे जाएंगे और उसका उत्तर हमें देना है। तो चलिए देखते हैं एक एक करके क्वेश्चंस को। यहाँ पर सेक्शन बी यानी खंड ब का पहला क्वेश्चन और इस क्वेश्चन पेपर का सातवां क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पर हमें कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर 120 शब्दों में रचनात्मक लेख लिखिए। तो यहाँ पर तीन टॉपिक आपको दे दिया है, इन तीनों में से किसी एक पर आपको 120 शब्दों में रचनात्मक लेख लिखना है। तो जो पहला वाला टॉपिक है खेल में मेरी रुचि, यानी कि जो स्पोर्ट्स होता है, गेम्स होता है, उसके अंदर मेरा इंटरेस्ट, तो इसके ऊपर मैंने आपको रचनात्मक लेख लिख करके दिखाया है। जो रचनात्मक लेख होता है बच्चों निबंध की तरह ही होता है, इसके अंदर आपको अपनी रचनात्मकता यानी कि क्रिएटिविटी ऐड करनी होती है, ठीक है। और 120 शब्दों में आपको लिखना होता है। इस बार के, अ, बोर्ड के पेपर के पैटर्न के अनुसार मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए मैंने किस तरह से आपको लिख करके दिखाया है। सबसे पहले तो आपको अपना टॉपिक लिख लेना है, खेल में मेरी रुचि, ठीक है। उसके बाद उसके बारे में लिखना शुरू कर देना है। जैसे बात करें खेलों की, तो मैं, अ, जो है सो कि बहुत शुरू से ही खेलों में रुचि रखता हूँ। यहाँ पर बताया गया है कि बात करें खेलों की, तो खेलों में मेरी रुचि तो बचपन से ही है। मुझे खेल कूद करना बहुत ज़्यादा पसंद है। हालांकि कभी-कभी मेरी माताजी इस बात को लेकर मुझ पर काफ़ी गुस्सा भी हो जाया करती थी, क्योंकि लोगों का कहना है कि खेल कूद में कुछ नहीं रखा, ठीक है। अब देखिए जाहिर सी बात है बचपन में जब हम, अ, गेम वगैरह खेलते हैं तो हमारी मम्मी बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाया करती हैं कि भैया क्या खेलता कूदता रहता है, पढ़ाई लिखाई करो, ठीक है। और लोग ये भी कहते हैं कि अरे खेल कूद में क्या रखा है, लेकिन अगर देखा जाए भैया तो खेल कूद में बहुत कुछ रखा है। हमारे महेंद्र सिंह धोनी जी, सचिन तेंदुलकर जी, ये सब भी तो भैया खेल कूद में आगे बढ़े हैं, विराट कोहली जी। तो ऐसा नहीं है कि खेल कूद में कुछ नहीं रखा है, ठीक है। इसी कारण मेरी माता जी मुझसे काफ़ी गुस्सा हुआ करती थी। अ, खेलों में अगर क्रिकेट की बात करें और कबड्डी की बात करें तो इन दोनों में मेरी खास रुचि रही है। अगर क्रिकेट और कबड्डी की बात करें तो इसके अंदर खास इंटरेस्ट रहा है। बचपन जो है मुझे बचपन में मुझे कबड्डी खेलना बहुत पसंद था, लेकिन बड़ा हुआ जो है सो कि मुझे क्रिकेट खेलना बहुत पसंद आने लगा। तो देखिए जैसे जैसे बड़े होते गए वैसे वैसे यहाँ पर क्रिकेट खेलना पसंद आने लगा, क्योंकि देखिए क्रिकेट अगर आप देखेंगे ना आज के टाइम पे इंडिया में बहुत ज़्यादा फेमस गेम है। बहुत ज़्यादा से मेरा मतलब है बहुत ज़्यादा, एक इमोशन जुड़ा हुआ है लोगों के क्रिकेट के साथ। आज भी संडे को मैं देखता हूँ तो लोग चले जाते हैं पार्कों के अंदर और क्रिकेट खेलने लगते हैं, ठीक है। मैं भी कभी-कभी चला जाता हूँ, आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो संडे को क्रिकेट खेलने जाया करते होंगे, ठीक है। तो ये एक्टिविटी करना, खास करके क्रिकेट खेलना बहुत ज़्यादा लोकप्रिय है हमारे देश में, ठीक है। देखिए आगे बताया गया है कि खेलना बहुत पसंद आने लगा। अगर हम ज़्यादा खेलते खेलते हैं तो इससे हमारा स्वास्थ्य ठीक रहता है। अगर ज़्यादा हम खेल खेलते हैं ना तो इससे हमारा जो स्वास्थ्य है वो ठीक रहता है। ज़ाहिर सी बात है, अगर आप फिजिकल एक्टिविटी करेंगे तो आपका जो हेल्थ है वो ठीक रहेगा। भविष्य में आगे चलकर मुझे अच्छा प्लेयर बनना है। अब यहाँ पर भविष्य में मुझे आगे चल के एक अच्छा प्लेयर बनना है, जैसे महेंद्र सिंह धोनी। खेलकूद हमारे जीवन का एक अभिन्न अंग है, ठीक है। अब देखिए भविष्य में इनको एक अच्छा प्लेयर बनना है, जैसे धोनी जी हैं हमारे। और यहाँ पर हमारे जीवन का एक अभिन्न अंग है क्या? खेलकूद, ठीक है। हाँ, ऐसा कहा जा सकता है कि समाज में यह मान्यता है कि अगर ज़्यादा खेल कूदते हैं तो जो कि पढ़ाई लिखाई पर ध्यान नहीं देते हैं लोग, ठीक है। समाज में ऐसी मान्यता है कि भैया कोई बच्चा ज़्यादा खेल कूद रहा है तो वो पढ़ाई लिखाई पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा होगा, तो इससे भविष्य जो है उसका खतरे में पड़ सकता है या भविष्य में खतरा उत्पन्न हो सकता है, रोज़गार की समस्या हो सकती है। लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। ऐसे कई उदाहरण हैं, जैसे सचिन तेंदुलकर जो कि केवल दसवीं पास है, ठीक है, उन्हें महान बल्लेबाज के रूप में जाना जाता था, ठीक है। और भी कई उदाहरण आप दे सकते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पर लिख सकते हैं। मैंने आपको ये लिख करके दिखा रखा है रचनात्मक लेख। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करते चलिए बच्चों। आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है इसी तरह की वीडियोज़ को बनाने के लिए बच्चों, ठीक है। चलिए तो अब हम लोग आ गए हैं आठवें क्वेश्चन के अंदर। यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर साठ शब्दों में लिखिए, ठीक है। तीन क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिए जाएंगे, तीन में से कोई दो क्वेश्चन आपको करने हैं और एक क्वेश्चन का जो आपका वर्ड लिमिट होना चाहिए वो सिक्सटी वर्ड यानी कि साठ शब्द होना चाहिए, ठीक है। उसका आंसर देते वक्त इस चीज़ का खास ध्यान रखिएगा। तो पहला क्वेश्चन देखिए आठवें के पहले में क्या पूछ रहा है कि रेडियो प्रसारण के लिए तैयार किए जा रहे समाचार की दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, ठीक है। जो रेडियो होता है बच्चों, उस पर समाचार जब सुनाया जाता है यानी प्रसारण किया जाता है, उससे पहले भैया समाचार को तैयार करना पड़ेगा। तो जब समाचार तैयार कर रहे होते हैं तो क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, उसके बारे में आपको दो विशेषताएं बतानी है उसकी, ठीक है। रेडियो प्रसारण के लिए तैयार किए जा रहे समाचार की, तो पहला है उच्चारण में जटिल शब्द ना हो, ठीक है। जब भी आप रेडियो पर समाचार सुनाने जाए तो जो आपके पास स्क्रिप्ट होना चाहिए जिसके अकॉर्डिंग आपको बोलना है, उसमें जटिल शब्द नहीं होने चाहिए। ऐसे शब्द जिनको पढ़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो, क्योंकि अगर वहाँ पर आपके लिए पढ़ना मुश्किल हुआ तो समाचार जो है सही से आप नहीं सुना पाएंगे, ठीक है। संख्या को शब्दों में लिखिए। फॉर एग्जाम्पल जो ये संख्या मान लीजिए मैं लिख देता हूँ टू सिक्स नाइन जो है सो कि सिक्स एट टू, इसको अगर आपको मैं पढ़ने के लिए बोलूँ तो आप थोड़ा सा लड़खड़ा सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसी को शब्दों में लिख दूँ तो उसको आसानी से आप पढ़ सकते हैं। इसीलिए रेडियो प्रसारण के लिए जब यहाँ पर समाचार तैयार किया जाता है तो उसके अंदर जो संख्याएं होती हैं उनको शब्दों में लिखा जाना चाहिए, ठीक है बच्चों। और क्या-क्या चीज़ आप लिख सकते हैं, जैसे लिख सकते हैं पर्याप्त हाशिया दोनों तरफ से हो, दोनों तरफ से पर्याप्त हाशिया होना चाहिए। प्रतिशत और डॉलर इस तरह से नहीं होना चाहिए, इसको शब्दों में लिखे, जैसे प्रतिशत और डॉलर इस तरह से लिखा जाना चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का आंसर आप लिख सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन देखिए बच्चों, यहाँ पर क्या पूछ रहा है कि आलेख या फीचर लेखन करते हुए किन किन बातों का ध्यान रखना जरूरी है। तो आंसर इस प्रकार से आप लिखेंगे कि आलेख या फीचर जो है उसकी भाषा जो होनी चाहिए वो सरल, सहज और भावपूर्ण भाषा होनी चाहिए, ठीक है। इसमें नई जिज्ञासाएं जागृत करने की क्षमता होनी चाहिए, इसमें विचारों की अधिकता होनी चाहिए, इसमें किसी बात को बार-बार नहीं दोहराना चाहिए, ठीक है। जब भी आप आलेख या फीचर लिखते हैं तो यह नवीनता और ताजगी से युक्त होना चाहिए और इसका आकार बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से आप आंसर लिख सकते हैं बच्चों, ओके। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या है, ब्रेकिंग न्यूज़ किसे कहते हैं एवं स्वतंत्रता से पहले किसी दो पत्रिकाओं के नाम लिखिए, ठीक है। तो ब्रेकिंग न्यूज़ क्या होता है भैया, वह महत्वपूर्ण समाचार जो दर्शकों तक तत्काल पहुंचाने के जो है सो कि आवश्यकता होती है। जैसे मान लीजिए कि टीवी आप देख रहे हैं, ठीक है, अब टीवी पे आ रहा है न्यूज़ चैनल, क्या आ रहा है, न्यूज़ चैनल आ रहा है। तो न्यूज़ चैनल पे कोई कोई ऐसा खबर होता है जो एकदम तत्कालिक आपको पहुंचाने का प्रयास किया जाता है। जैसे देखिए अभी मोदी जी ने ये कर दिया, देखिए भारत में ये चीज़ें हो रही हैं, पाकिस्तान में हुआ इलेक्शन, ठीक है, पाकिस्तान में जो इलेक्शन हुआ उसमें हो गया गड़बड़ घोटाला, इस पार्टी को ज़्यादा वोट मिला, इस पार्टी को कम वोट मिला, देखिए अमेरिका में इलेक्शन होने वाला है, देखिए इधर आपका चाइना में इलेक्शन होने वाला है। तो इस तरह का जो हॉट न्यूज़ होता है, यानी कि एकदम गर्मा गर्म खबरें होती हैं, ठीक है, जो जनता के सामने तुरंत पहुंचाना जरूरी होता है कि भैया अभी नहीं पहुंचाएंगे तो ये खबर पुराना हो जाएगा, तो इसे ही ब्रेकिंग न्यूज़ कहते हैं बच्चों। और स्वतंत्रता से पहले अगर जो पत्रिकाएं हैं उनकी बात करें तो आप लिख सकते हैं माधुरी और हंस, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब हम लोग आगे हैं नौवें क्वेश्चन के अंदर। यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर साठ शब्दों में लिखने हैं। तो पहला है, टेलीविजन समाचार के लिए कैसी भाषा उपयोग होती है। तो टेलीविजन समाचार के लिए यहाँ पर सरल भाषा का प्रयोग किया जाता है, गरिमा का ध्यान रखा जाता है और वाक्य छोटे और स्पष्ट हो, ठीक है, ये चीज़ें यहाँ पर ध्यान रखी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विशेष लेखन किसे कहते हैं? समाचार पत्रों में विशेष लेखन की भूमिका स्पष्ट कीजिए। तो विशेष लेखन से तात्पर्य किसी खास विषय पर सामान्य से हटकर जो है सो कि जो लेख लिखा जाता है उसे विशेष लेखन कहते हैं। कोई खास विषय ले लीजिए जिसके अंदर सामान्य से हटकर जो लेख लिखा जाता है वो विशेष लेखन के अंतर्गत आ जाता है। समाचार पत्रों में सामान्य खबरों के अतिरिक्त आर्थिक, व्यापार, खेल जगत, विज्ञान, प्रौद्योगिकी, कृषि, विदेश, पर्यावरण, शिक्षा, फिल्म, मनोरंजन तथा अपराध आदि अन्य क्षेत्रों की खबरों का विवरण भी होता है। इन विशेष समाचारों के लिए संवाददाताओं की रुचि एवं विशेषज्ञता के अनुसार उन्हें इन विशेष क्षेत्रों में कार्य करने का अवसर दिया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आंसर आप लिख सकते हैं, ओके। चलिए।
अब हम लोग आ गए हैं दसवें क्वेश्चन के अंदर। यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर तीन क्वेश्चन आपको दे दिया गया है, तीन में से कोई दो क्वेश्चन का आंसर आपको देना है। तो पहला क्वेश्चन है, बारह मासा का प्रतिपाद्य स्पष्ट कीजिए। तो आंसर इस प्रकार से आप लिखेंगे कि जो आपका मलिक मोहम्मद जायसी जी की जो काव्य रचना है पद्मावत, उससे बारहमासा के अंश में नायिका पर अगहन मास और फागुन मास का जो प्रभाव है उसका वर्णन इसके अंदर हमें देखने को मिला है। इन मासों के अंदर मास का मतलब महीना, इसमें क्या होता है, नागमती की विरह दशा का मार्मिक चित्रण किया गया है। अगहन में नायिका नागमती विरहाग्नि में जलती रहती है, यानी दूर रहने की अग्नि जो होती है ना उसमें जलती रहती है तथा भंवरे और काग के समक्ष अपनी दशा का उल्लेख करती है। पूस मास में नायिका शीत के कारण जो है सो कि कांपती प्रतीत होती है। शीत उसके शरीर को कपाता है तो विरह उसके हृदय को, ठीक है। इसमें चकई और कोकिला से नायिका के विरह की तुलना की गई है। नायिका विरह में शंख के समान हो गई है। माघ महीने में जाड़े से हुई नागमती की विरह दशा का मार्मिक वर्णन हमें यहाँ देखने को मिलता है। और वर्षा का होना तथा पवन का बढ़ना नायिका के विरह को बढ़ा रहा है इस तरह से। और फागुन मास में चलने वाले पवन झ-, झकोरे शीत को चौगुना बढ़ा रहे हैं। सभी जो है सो कि यहाँ पर फाग खेलने में मस्त है, पर नायिका विरह ताप के कारण जो है सो कि संतप्त है। तो इस प्रकार से आंसर आप लिख सकते हैं बारह मासा का प्रतिपाद्य। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि अरुण यह मधुमय देश हमारा गीत में भारत की किन विशेषताओं का उल्लेख किया गया। देखिए कितना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहाँ पर बनाया गया है कि अरुण यह मधुमय देश हमारा, इस गीत में भारत की किन विशेषताओं का उल्लेख किया गया है। तो आंसर इस प्रकार से आप लिखेंगे कि कार्नेलिया के गीत में भारत की प्राकृतिक एवं सांस्कृतिक विशेषताओं का उल्लेख हमें देखने को मिलता है कि भारत का प्राकृतिक और सांस्कृतिक विशेषताएं क्या-क्या है, इन चीज़ों का यहाँ पर उल्लेख है। साथ ही साथ यहाँ प्रकृति मधुमय और अद्भुत है। साथ ही साथ बताया गया है कि सूर्य की पहली किरण का यहाँ आना, पक्षियों का जो है सो कि कलख, अनजान अतिथि को भी आश्रय देना और भारतीयों का हृदय दया वाला होना और करुणा वाला होना तथा सहानुभूति से भरा होना, इन चीज़ों का यहाँ पर हमें उल्लेख देखने को मिलता है। तो इस तरह से आंसर आप लिख सकते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या है हमारा कि भरत राम का प्रेम कविता का प्रतिपाद्य स्पष्ट कीजिए। तो आंसर इस प्रकार से आप लिखेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, ध्यान रखिएगा। ऐसे ऐसे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं जिन पर मैं आपको ध्यान रखने के लिए बोलता हूँ उस पर बिल्कुल ध्यान रखा कीजिए, मिस मत किया कीजिए, क्योंकि आपका पिछले अगर 10 साल का पेपर आप उठा करके देखेंगे तो ये क्वेश्चंस कई बारी रिपीट हो रखे हैं, ठीक है, तो आने का संभावना बढ़ जाता है। तो अगर बात करें भरत राम के प्रेम कविता के प्रतिपाद्य की, तो इस तरह से आप लिखेंगे कि भरत राम का प्रेम कविता रामचरित मानस के अयोध्या कांड से ली गई है, जिसमें राम वन गमन के पश्चात भरत की व्याकुल मनोदशा एवं आत्म परिताप का वर्णन किया गया है। भरत भावुक हृदय से बताते हैं कि राम जो है राम का उनके प्रति अत्यधिक प्रेम भाव है। जो भरत जी है वो बोलते हैं कि राम जी जो है हमारे, उनका कह लीजिए मेरे प्रति एक अलग से ही प्रेम भाव देखने को मिलता है। वे कहते हैं कि विधाता इस प्रेम भाव को सहन नहीं कर सका। जो विधाता है वो इस प्रेम को, इस प्यार को सहन नहीं कर सका और माता के रूप में उसे व्यवधान उपस्थित कर दिया। ठीक है, माता के रूप में उसने क्या किया, व्यवधान यानी दिक्कत जो है पैदा कर दिया। राम के वन गमन से माताएँ और अयोध्या के सभी नगरवासी अत्यंत दुखी है। राम जी जब यहाँ वन में चले जाते हैं तो जितने भी अयोध्या में रहने वाले लोग हैं और जो माताएँ हैं वो सब बहुत ज़्यादा दुखी है। ठीक है, और भरत इस सारे दुख का दोष अपने भाग्य को ही देते हैं। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप भरत राम का प्रेम ये जो कविता है इसका प्रतिपाद्य स्पष्ट कर सकते हैं, जैसा मैंने आपको बताया। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है तो again and again and again video को लाइक कर दीजिए। आपका एक लाइक बच्चों हमारा मोटिवेशन का लेवल जो है रॉकेट जैसा ऊपर तक ले जाता है एकदम। ठीक है, तो लाइक जरूर कीजिएगा। इसी तरह की और सब्जेक्ट की हम सैंपल पेपर्स की वीडियोज़ आपके लिए लेकर के आते रहेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गया, टॉपर आंसर शीट हो गया, बहुत तरह का कंटेंट हम आपके लिए लेकर के आते रहेंगे। बस वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। ठीक है, तो ठोको लाइक। चलिए अब हम लोग आ गए हैं ग्यारहवें क्वेश्चन के अंदर। यहाँ पर देखिए क्या है, निम्नलिखित में से किसी एक काव्यांश की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। तो यहाँ पर दो काव्यांश आपको दे दिया है, दो में से किसी एक काव्यांश की आपको सप्रसंग व्याख्या करनी है। पहला वाला काव्यांश इस तरह से देख सकते हैं दिया गया है तोड़ो से, ठीक है, और दूसरा वाला काव्यांश यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आपका दिया गया है। इसमें जो अथवा में ये जो काव्यांश देख रहे हैं आप यहाँ पर, इसका मैंने आपको सप्रसंग व्याख्या करके दिखा रखा है। इसका सप्रसंग व्याख्या कैसे करना है, स्टार्टिंग की कुछ लाइनें ले लेनी है और लास्ट की कुछ लाइनें ले लेनी है। ठीक है, और कई सारे बच्चे बोलते हैं ना सर सप्रसंग व्याख्या में हम फंस जाते हैं, क्यों? क्योंकि पता नहीं कर पाते सर ये लाइनें कहाँ से ली गई है, कौन से चैप्टर से, कौन से कविता से ली गई है, तो दिक्कत आता है। तो उसके लिए अगर आपने पढ़ रखा है तब तो भैया यहाँ पर वेल एंड गुड है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपने अगर अभी तक ज़्यादा पढ़ाई नहीं की है तो आप सैंपल पेपर्स की वीडियोस देख सकते हैं बच्चों। ये हमारा दसवां सैंपल पेपर का part 2 वाला वीडियो है। इससे पहले हमने नौ सैंपल पेपर के वीडियो बना रखे हैं, इनको आप ज़रूर देख लीजिएगा। एग्जाम के अंदर आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा अगर आपने सप्रसंग व्याख्या वगैरह की तैयारी ज़्यादा नहीं की है तो, ठीक है, क्योंकि इन सैंपल पेपर्स के अंदर मैंने बता रखा है कि ये सप्रसंग व्याख्या है, इसका हल इस तरह से करना है। इस बात की भी बहुत ज़्यादा संभावना है कि कई सारे सप्रसंग व्याख्या के क्वेश्चंस लगभग लगभग वैसे ही आ जाते हैं। ठीक है, बहुत ज़्यादा संभावना है, पॉसिबिलिटी है, बस मैं आपको इतना बता रहा हूँ अपने अनुभव के आधार पर। तो वीडियोस को जरूर देख लीजिएगा, जो भी सैंपल पेपर की वीडियो बनाई गई है। आप वन शॉट की भी वीडियो देख सकते हैं, आपका अंतरा, अंतराल, आरोह बुक, सबका वन शॉट का वीडियो अवेलेबल है। एमसीक्यू क्वेश्चंस का यहाँ पर वीडियो अवेलेबल है, ठीक है, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का तो मैंने आपको बता ही दिया। तो ये सारा कंटेंट जरूर जा करके देखिएगा, एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए इसका सप्रसंग व्याख्या कैसे करना है। तो स्टार्टिंग की लाइनें मैंने इस तरह से ली है कि पुलकी शरीर सभा, फिर डैश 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 बीच में, फिर लास्ट की लाइन यहाँ पर ले लेना है कि प्रेम पियासे नयन, ये हो गया। अब संदर्भ में आ जाइए जी, कवि कौन है हमारे, तुलसीदास जी है। कविता कौन सी है? भरत राम का प्रेम है। अब कैसे पता चला कि यहाँ पर भरत राम का प्रेम ये कविता है? यहाँ पर एक एक दो लाइन या एक दो शब्द इस तरह से आ रहे हैं जो कि हमें सीधा सीधा इशारा कर रहे हैं कि ये वहीं से लिया गया। जैसे मैं जानूं निज नाथ, ठीक है, ये वाला जो लाइन है इसके ऊपर एक क्वेश्चन भी बन जाता है। तो यहाँ पर भरत राम के प्रेम का वर्णन हो रखा है इन पंक्तियों के अंदर, ठीक है। अब प्रसंग के अंदर आप लिख देंगे कि इसमें कवि ने राम के वन गमन के बाद जो है वो भरत की मानसिक दशा का बड़ा ही मार्मिक वर्णन किया है। वे अपने प्रति राम के अनन्य प्रेम को याद करते हुए अपने हृदय की वेदना को मुखरित करते हैं और राम को वापस अयोध्या लौट आने से, मतलब लौटा कर लेके आने के लिए इस तरह से चित्रकूट में आते हैं। तो इस तरह से आप प्रसंग लिख सकते हैं। उसके बाद पूरा आपको व्याख्या कर देना है, वीडियो पॉज करके पूरा का पूरा व्याख्या आप पढ़ सकते हैं बच्चों। ओके, चलिए परफेक्ट। फिर लास्ट में आपका आ जाएगा काव्यागत विशेषताएं, जिसके अंदर आप लिख सकते हैं कि इन पंक्तियों में भरत का राम के प्रति अनन्य प्रेम अभिव्यक्त होता है, अवधि भाषा का सुंदर प्रयोग देखने को मिला है, माधुर्य गुण एवं अभिधा शब्द शक्ति का प्रयोग हुआ है, नीरज नयन तथा नेह जल में रूपक अलंकार है, दोहा चौपाई छंद है, पूरे पद में संगीतात्मक की छटा है, काव्यांश में अनुप्रास अलंकार की छटा देखने को बनती है। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। फिर आगे आ जाइए, यहाँ पर अब हमारा अगला प्रश्न है बारहवां प्रश्न, जिसके अंदर बोला गया है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो तीन क्वेश्चन यहाँ पर भी आपसे पूछा जाएगा। पहला क्वेश्चन है कि आधुनिक भारत के नए शरणार्थी किन्हें कहा गया है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। आधुनिक भारत के नए शरणार्थी उन्हें कहा गया है जिन्हें औद्योगिकीकरण के झंझावात ने अपने घर जमीनों से उखाड़ कर हमेशा के लिए निर्वासित कर दिया है। प्रकृति और इतिहास के बीच यह गहरा अंतर है। प्रकृति जब लोगों को उजाड़ती है तो वो लोग उस पर वापस आ सकते हैं अपने घर पर, लेकिन जब औद्योगिकीकरण की आंधी चलती है उसके कारण लोग जब जो है सो कि विस्थापित होते हैं तब वो दोबारा नहीं आ पाते। इसको आप ऐसे समझ लीजिए कि एक घर है, क्या है बच्चों, एक घर है, ठीक है। अब यहाँ पर एक फैमिली रहती है, यहाँ पर जो है सो कि बाढ़ आ गया, ठीक है, क्या आ गया, बाढ़ आ गया। तो बाढ़ कुछ टाइम में चला जाएगा, जब तक बाढ़ आया हुआ है तब तक इस फैमिली को दूसरे जगह जा कर के रहना पड़ेगा। जैसी बाढ़ चला जाएगा वैसे ही वापस आकर के अपने घर में रहने लग जाएंगे। लेकिन दूसरा कारण क्या हो सकता है जब ये अपने घर से जाए कि मान लीजिए यहाँ पर घर को तोड़ करके फैक्ट्री बना दिया गया, ठीक है, इंडस्ट्रीज़ बना दी गई, तो इनको अपना घर छोड़ करके जाना पड़ेगा वापस, तो फिर ये अपने घर पे आ नहीं सकते ना। तो इन्हें ही आधुनिक भारत के नए शरणार्थी कहा गया है, जो औद्योगिकीकरण के कारण अपना घर बार छोड़ करके चले जाते हैं और दोबारा घर वापस नहीं आ पाते हैं, ठीक है। बाकी आप लिखा हुआ भी यहाँ पूरा पूरा देख सकते हैं इस तरह से। ओके बच्चों, चलिए।
अगला क्वेश्चन देखिए, पंडित रामचंद्र शुक्ल का जो है सो कि हिंदी साहित्य के प्रति झुकाव किस तरह बढ़ता गया, ठीक है। तो यहाँ आंसर इस प्रकार से लिखेंगे कि घरेलू परिवेश के कारण और पंडित केदारनाथ जी के पुस्तकालय से पुस्तक पढ़ने के कारण, अपनी पिता तथा उनके मित्र स्वामी रामकृष्ण वर्मा के जो है सो कि सानिध्य भाईचारे रहने के कारण, इन कारणों से जो रामचंद्र शुक्ल जी थे उनका हिंदी साहित्य के प्रति झुकाव जो है बढ़ता गया बच्चों। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, पहचान लघु कथा का प्रतिपाद्य स्पष्ट कीजिए। तो इसका जो प्रतिपाद्य है कुछ इस प्रकार से स्पष्ट करेंगे आप कि पहचान कथा का प्रतिपाद्य यह है कि राजा को बहरी, गूंगी और अंधी प्रजा पसंद आती है, ठीक है। जो राजा होता है ना बच्चों, उसको ऐसी प्रजा चाहिए जो बहरी हो, गूंगी हो और अंधी हो, ठीक है, जो बिना कुछ बोले बिना कुछ देखे उनकी आज्ञा का पालन करते रहे, ठीक है। कहानी में इसी यथार्थ की पहचान कराई गई है। प्रगति और विकास के बहाने राजा उत्पादन के सभी साधनों पर अपनी पकड़ मजबूत करता जाता है। वह जनता को एकजुट होने से रोकता है। राजा जो होता है ना, वो जनता को एकजुट नहीं होने देता। उसको पता है कि भैया एकता में बल है, अगर जनता एकजुट हो जाएगी तो मेरे को दिक्कत हो सकता है, ठीक है, और उन्हें भुलावे में रहता है, ठीक है, यही उसकी सफलता का राज है। तो इस प्रकार से आंसर आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट अब हम लोग आ गए हैं तेरहवें क्वेश्चन के अंदर। यहाँ पर आपको दो गद्यांश दे दिया है, दोनों में से किसी एक की सप्रसंग व्याख्या आपको करनी है। तो जो पहला वाला आपका गद्यांश है वो कुछ इस तरह से है, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके अथवा में जो गद्यांश दे रखा है उसको मैंने आपका सप्रसंग व्याख्या करके दिखा रखा है। इस तरह से आपका ये गद्यांश दिया हुआ है और सप्रसंग व्याख्या करने के लिए स्टार्टिंग की लाइन ले ली है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे एकदम प्रकोष्ठ में चामुंडा और लास्ट की लाइन तीस नवाते हैं, ठीक है, नवाते करके, और बीच में डैश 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 इस तरह से। फिर संदर्भ में आ जाइए जहाँ पर हमारा पाठ कौन सा है, ये पाठ का नाम है दूसरा देवदास, लेखिका है हमारी यहाँ पर ममता कालिया जी। फिर प्रसंग में आ जाइए, इस कहानी में जो है ये जो कहानी है इसके अंदर लेखिका ने जो युवा मन होता है उसके प्रेम भावों और प्रथम आकर्षण और उससे उत्पन्न संवेदनाओं को व्यक्त करने के साथ साथ धार्मिक स्थानों पर बढ़ती व्यापारिक वृद्धि का भी वर्णन किया है। ठीक है, जो युवा मन होता है बहुत जल्दी अट्रैक्ट हो जाता है, उसके बारे में बताया कैसे संभव पारो को लेकर के अट्रैक्ट हो गया था कि अरे भैया क्या पारो है हमारी, इस तरह से करके वो अट्रैक्ट हो गया था, तो उसके बारे में वर्णन और साथ ही साथ धार्मिक स्थानों पर जो व्यापारिक वृद्धि हो रही है उसका वर्णन यहाँ पर किया है लेखिका ने। ठीक है, उसके बाद पूरा का पूरा व्याख्या यहाँ पर कर देंगे, वीडियो पॉज करके आप रीड भी कर सकते हैं बच्चों। और फिर लास्ट में आपका वही विशेष आ जाएगा जिसके अंदर आप लिख सकते हैं कि मानव की स्वार्थ वृत्ति और व्यापार वृत्ति को व्यंग्यात्मकता शैली में प्रस्तुत किया गया है। ठीक है, धार्मिक स्थलों पर भक्ति के स्थान पर पैसे को अधिक महत्व दिया जाता है। जो धार्मिक स्थल होते हैं ना, वहाँ पर कई बार देखा जाता है कि भक्ति के स्थान पर पैसे को ज़्यादा महत्व दिया जाता है। ठीक है, और भाषा सरल, चित्रात्मक और सहज है, तत्सम प्रधान खड़ी बोली का प्रयोग है। तो इस तरह से आप विशेष के अंदर लिख सकते हैं। बात करें अगर ये जो सेकंड वाला लाइन है कि धार्मिक स्थलों पर भक्ति के स्थान पर पैसे को अधिक महत्व दिया जाता है, तो ये तो बिल्कुल करेक्ट बात बोल रहा है। आपको मैं रियल लाइफ के इंसिडेंट के हिसाब से बताता हूँ। आज के टाइम पे आप देखेंगे ना तो जो मंदिर है, ठीक है, पहली बात मैं किसी भी मंदिर किसी भी धर्म का यहाँ पर अनादर नहीं कर रहा हूँ। मैं एक टीचर हूँ और मेरा धर्म है सिर्फ बच्चों को पढ़ाना, ठीक है। और मैं क्या बता रहा था आपको, जैसे मंदिर होता है, जैसे केदारनाथ की हम बात कर लेते हैं, वहाँ पे वीआईपी एंट्री, वीवीआईपी एंट्री, ऐसी एंट्री होती है। एक जनरल एंट्री होता है जिसके अंदर जो आम पब्लिक है वो जाती है, और एक होता है भैया वीआईपी एंट्री। अब मुझे आज तक ये समझ नहीं आया कि भगवान को देखने के लिए भी वीआईपी एंट्री लगना पड़ता है क्या इस तरह से? वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन ऐसा लाइन में जा सकते हैं आप, ठीक है, कुछ पैसे दे करके, या एक नॉर्मल लाइन में जा सकते हैं। ये क्या चक्कर है? वीआईपी क्या होता है? भगवान के सामने तो सभी बराबर है ना भाई, तो ये वीआईपी एंट्री वाला क्या सिस्टम है? दूसरी नंबर बात, दो हज़ार बाईस तेईस के अराउंड या शायद 2021 में मैं हरिद्वार गया था, ठीक है। वहाँ पे क्या था कि भग मनसा देवी की बात कर रहा हूँ मैं, वहाँ पे मैं गया तो वहाँ पे पंडित जी क्या कर रहे थे कि सभी को आशीर्वाद दे रहे थे, और जो मेन मंदिर है वहाँ पर जाते हैं, तो वहाँ पर भी मैं गया। एकदम रियल बता रहा हूँ जो मेरे साथ घटी है घटना। तो मेरे हाथ में प्रसाद था, मैं गया, मैंने तो यही सोच रहा था कि प्रसाद चढ़ा दूंगा और कुछ दस पाँच रुपये जो भी जितना भी मैं चढ़ा सकूं अपनी श्रद्धा के हिसाब से वो चढ़ा दूंगा वहाँ पर भगवान। तो मैं गया भाई और वहाँ पे प्रसाद पंडित जी ने लिया मेरा, भीड़ बहुत थी भाई, तो प्रसाद लेकर के फिर बोला चढ़ाओ। अब वो सामने से बोल रहे हैं चढ़ाओ, मैं मन में सोचूं कि चढ़ाओ भाई मेरी श्रद्धा है ना ये, मैं कुछ चढ़ाऊं या ना चढ़ाऊं। वो बोल रहे डालो, नहीं डालो यहाँ पर डालो, ये मैं मतलब मेरे को बड़ा गुस्सा आया वहाँ पर, ठीक है, बहुत ज़्यादा लिटरली अंदर से मुझे गुस्सा आया। पेशे से अगर देखा जाए, मतलब अगर जाति के हिसाब से देखा जाए तो मैं खुद एक वो हूँ, पंडित हूँ, ठीक है, ब्राह्मण की कैटेगरी में आते हैं जो, तो लेकिन मुझे उनका स्वभाव देख करके बहुत गुस्सा आया, बहुत ज़्यादा। मैं बोला कि कोई ज़ोर ज़बरदस्ती है, यहाँ चढ़ाओ, ये करो वो करो, ठीक है। और मैं ये नहीं कहता कि केवल हमारे जो है सो कि धर्म में या हमारे इसमें ये आज के टाइम पे कुछ कमियां आ रही हैं, हर धर्म में देख रहा हूँ मैं, ठीक है, चाहे आपका हिंदू हो यानी सनातन धर्म हो, इस्लाम धर्म हो, ठीक है, सिख धर्म हो, हर धर्म में छोटी-छोटी कुछ ना कुछ कमियां हैं, ठीक है। और मैं उन कमियों के बारे में ज़्यादा बात तो नहीं कर सकता, लेकिन जो मैंने फील किया है वो मैंने आपको बता दिया। अगेन मैं एक चीज़ और फिर से क्लियर कर दूं, मैं किसी धर्म का विरोध नहीं करता, मैं एक टीचर हूं और मेरा धर्म कितना आ, सिर्फ इतना है कि मैं आपको चीज़ों को समझा सकूं। तो कोई भी बच्चा जो है यहाँ बुरा मत मानना, अगर किसी को बुरा लगा हो तो हाथ जोड़कर नमन है बच्चों, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब हम लोग आ गए हैं चौदहवें प्रश्न के अंदर। यहाँ पर देखिए बच्चों, इसके अंदर क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से किसी एक प्रश्न का उत्तर लगभग साठ शब्दों में दीजिए। तो दो क्वेश्चन यहाँ पर भी आपसे पूछे जाएंगे, दो में से कोई एक क्वेश्चन करना है और उसका आंसर कम से कम साठ शब्दों में आपको लिखना है। तो चौदहवें के पहले में क्वेश्चन कुछ इस तरह से है कि गाँव में लोग प्रकृति के बहुत निकट है, कथन को पूरा करे विस्कोहर की माटी पाठ के आधार पर। तो आंसर कुछ इस प्रकार से लिखेंगे आप कि गांव में लोग प्रकृति के बहुत निकट है। लेखक के अनुसार यहाँ पर फूल केवल गंध ही के ही नहीं देता बल्कि दवा का भी काम करता है, क्योंकि गांव में कई रोगियों का इलाज फूलों द्वारा किया जाता है। फूलों की गंध से सांप, महामारी, देवी, चुड़ैल आदि का संबंध जोड़ करके देखा जाता है। गुड़हल के फूल को देवी का फूल मानते हैं। इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ जाता है कि किस फूल को देवी का फूल माना जाता है। तो जो आपका गुड़हल का फूल होता है ना, बहुत सुंदर फूल होता है, उसको देवी का फूल भी मानते हैं। बैर के फूल सूंघने से बर्रे ततैया का डंक झड़ता है और आम के फूल जो है कई रोगों के उपचार में काम आ जाता है। नीम के पत्ते और फूल चेचक में जो सो कि रोगी के समीप रखते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो ये कारण है जिस कारण से लेखक कहता है कि गांव में लोग प्रकृति के बहुत निकट है। ठीक है, विस्कोहर की माटी पाठ के आधार पर इस तरह से आप लिख सकते हैं। आगे चलते हैं भैया, इसी क्वेश्चन में अथवा दे दिया है, अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता है तो नीचे वाला क्वेश्चन आप अटेंड कर सकते हैं। इसके अथवा में, इसके चॉइस में देखिए क्या क्वेश्चन हमसे पूछा है कि पग पग नीर वाला मालवा सूखा हो गया, विश्व पर्यावरण पर आए संकट के संदर्भ में इस कथन की व्याख्या कीजिए। तो आंसर इस प्रकार से आप लिखेंगे, वर्तमान सभ्यता में भोग पर ज़्यादा बल दिया जाता है कि भैया जितना ज़्यादा संसाधन है बस उसका इस्तेमाल करते जाओ, भोग करते जाओ, भोग करते जाओ। ठीक है, प्रकृति का निर्मम दोहन होता जा रहा है, प्रकृति का दबा के दोहन करता जा रहे हैं आज के जो सभ्यता के लोग हैं। पर्यावरण असंतुलन हमें देखने को मिल रहा है, धरती के तापमान में वृद्धि, ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। इसीलिए यहाँ पर बोला जा रहा है पग पग नीर वाला मालवा सूखा हो गया। ठीक है, विश्व पर्यावरण पर आए संकट के संदर्भ में इस तरह से आंसर आप लिख सकते हैं। यहाँ पर हमारा हिंदी का दसवां जो सैंपल पेपर था बच्चों, उसका भी वीडियो समाप्त होता है। आशा करता हूँ कि आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। बस बच्चों यही था आज का ये वीडियो। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए। जितना ज़्यादा वीडियो को आप लाइक करेंगे उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है इसी तरह की वीडियोस को बनाने के लिए। चैनल पर अगर आप नए आ गए हैं, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बगल में आपको बेल का घंटी या घंटा कुछ भी कह सकते हैं उसका आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके आपको ऑल पे क्लिक करना है, जिससे कि जो भी हम नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाया करे और आपकी जो तैयारी है एग्जाम्स के लिए वो और भी बेहतर से बेहतर तरीके से हो सके। अगर आप अपने बोर्ड एग्जाम की तैयारी को, खास करके हिंदी के बोर्ड एग्जाम की तैयारी को नेक्स्ट लेवल पर ले जाना चाहते हैं तो हिंदी के हमने ट्वेंटी सैम्पल पेपर्स आपके लिए रेडी किए हैं, जिनको आप बाय कर सकते हैं। ठीक है, स्क्रीन पर दिख रहे हैं इस व्हाट्सअप नंबर पर आपको कॉन्टैक्ट करना है बाय करने के लिए। वैसे तो इनका प्राइस आपको वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ पड़ेगा, लेकिन अगर आप इनको एक कूपन कोड बताते हैं तो आपको इंस्टेंटली पचास प्रतिशत का भारी छूट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये कूपन कोड कौन सा है, V S P zero seven करके, ठीक है। अगर आप इनको ये कूपन कोड बताएंगे तो फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और इस हिसाब से जो आपका प्राइस हो गया केवल निन्यानवे रुपये हो गया बच्चों, ठीक है। नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको ट्वेंटी सैम्पल पेपर्स देखने को मिल जाएंगे। इस हिसाब से एक पेपर आपका केवल पाँच रुपये का पड़ा। तो आज ही ये सैम्पल पेपर्स लीजिए और अपनी बोर्ड एग्जाम की तैयारी को और बेहतर बनाइए, ठीक है। मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम।